वसंत कक्षा छः, पाठ आठ, झांसी की रानी का भाग दो। उदित हुआ सौभाग्य, मुदित महलों में उजियाली छाई, किंतु कालगति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई। तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़ियाँ कब आई, रानी विधवा हुई हाय विधि को भी ना भाई। निसंतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुँह से हमने सुनी कहानी थी। रानी के विवाह के पश्चात झांसी का सौभाग्य जाग गया, महल में प्रसन्नता का प्रकाश हो गया, परंतु आहिस्ता आहिस्ता समय के साथ दुर्भाग्य के बादल भी घिर आए। दुर्भाग्य का तीर चलाने वाले हाथों का चूड़ियां पहनना अच्छा नहीं लगा और हाय रानी लक्ष्मीबाई विधवा हो गई। उन पर भाग्य को भी दया नहीं आई। राजा गंगाधर राव निसंतान मर गए, रानी शोक में डूब गई। हमने रानी झांसी लक्ष्मीबाई की वीरता की कहानी यह बुंदेले खंड से सुनी। बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्ष आया, राज्य हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया। फौरन फौजें भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया, लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज्य झांसी आया। अश्रुपूर्णा रानी ने देखा झांसी हुई वीरानी थी, बुंदेले हर बोलों के हमने सुनी कहानी थी। जब राजा गंगाधर राव के मर जाने पर झांसी का दीपक बुझ गया तो अंग्रेजी शासक लॉर्ड डलहौजी मन ही मन बहुत खुश हुआ। उसे लगा झांसी को हड़प कर अंग्रेजी राज में मिलाने का यही अच्छा मौका है। उसने जल्दी से अपनी फौजें भेजकर झांसी के किले पर अपना झंडा फहराया। रानी ने आँसू भरकर देखा, झांसी उजड़ चुकी थी। हमने यह कहानी बुंदेले हर बोलों के मुंह से सुनी थी कि रानी हमेशा पुरुषों की तरह वीरांगना बनकर लड़ी थी। अनुन्य विन्य नहीं सुनती है विकट शासकों की माया, व्यापारी बन दया चाहता था जब यह भारत आया। डलहौजी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया, राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। रानी दासी बनी वह, दासी अब महारानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह से हमने यही सुनी कहानी थी। कवित्री कहती हैं कि जब अंग्रेज ने झांसी को अपने राज्य में मिलाया तब रानी ने उनसे अनेक तरह से विनय और प्रार्थना की, लेकिन सब बेकार था। यह अंग्रेज की ही माया थी कि जब व्यापारी बनकर वे भारत आए थे, तब यहाँ के राजाओं की दया चाहते थे। डलहौजी ने आहिस्ता आहिस्ता अंग्रेजी शासन का विस्तार किया और अब तो सारी परिस्थितियाँ उनके पक्ष में थीं। जिन राजाओं और नवाबों से वे दया मांगते थे, आज अंग्रेजों ने उन्हीं को पैरों से ठुकराया था। छीनी राजधानी दिल्ली की, लखनऊ छीना बातों बात। कैद पेशवा था बिठूर में, हुआ नागपुर का भी घात। उदयपुर तंजोर सतारा, कर्नाटक की कौन विसात। जबकि सिंध पंजाब ब्रह्म, अभी हुआ था वज्र निपात। बंगाले मद्रास आदि की भी तो यही कहानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुँह से हमने यही सुनी कहानी थी। सन अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम में भारत के राज्यों के पतन के बारे में बताते हुए कवित्री कहती हैं कि अंग्रेजों ने दिल्ली छीन ली और उस पर अधिकार कर लिया। उन्होंने लखनऊ को आसानी से जीत लिया, बिठूर के पेशवा को कैद कर लिया, नागपुर पर आक्रमण कर लिया। उदयपुर, तंजोर, सतारा, कर्नाटक आदि की क्या औकात थी, उन पर भी अंग्रेजों ने विजय प्राप्त कर ली थी। उधर सिंध, पंजाब और म्यांमार आदि का भी पतन हो गया था। बंगाल, मद्रास आदि राज्यों की कहानी भी ऐसी ही थी, वे जीते जा चुके थे। हमने बुंदेले हर बोलों के मुख से यही सुना था कि झांसी की रानी एक वीरांगना थी। रानी रोई रण निवासों में बेगम गम से भी बेजार, उसके गहने कपड़े बिकते थे कलकत्ते के बाजार। सरे आम नीलाम छापते थे अंग्रेजों के अखबार, नागपुर के जेवर ले लो, लखनऊ के ले लो नौ लख हार। यूँ पर्दे की इज्जत परदेस के हाथ बिकानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुख से हमने सुनी यही कहानी थी। झांसी की राजा की मौत के बाद अंग्रेजों के झांसी पर कब्जा कर लेने की वजह से रानी अपने रण निवास में दुखी होकर रह रही थी। दूसरी रानियाँ तथा औरतें सभी दुख से परेशान थीं। उनके बहुमूल्य कपड़े और गहने कलकत्ता के बाजारों में बिक रहे थे। अंग्रेज़ी अखबार सबके बीच नीलामी की खबरें पहुँचा रहे थे। नागपुर के जेवर गहने, लखनऊ के नौलखा हार सबकी नीलामी हो रही थी। वे गहने जो औरतों तथा नागपुर के रानियों की शोभा थे, पर्दे की इज़्ज़त थे, वे दूसरों के हाथों से बिक रहे थे। यह कहानी हमने बुंदेलखंड के हर बोलों से सुनी थी। तो बच्चों, आशा है आपको यह व्याख्या स्पष्ट हो गई होगी। धन्यवाद।